मैं भारत को भारतियता की माननिता के आधार पर फिर से ख़ड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा भो, कि आप जो तेल खाती है ना तेल तेल के बारे में आएरोवयद ये कहता है कि बाद के सभी रोगं को संतुलित रखने के लिए तेल पित के सभी रोगों को संतुलित रखने के लिए देशी घी और कफ के सभी रोगों को संतुलित रखने के लिए शहद ये तीन चीजों का सेवन अतियावश्यक फिर से सुनी वाद के रोगों को ठीक रखने के लिए ते पित के रोगों को ठीक रखने के लिए देशी घी और कफ के रोगों को ठीक रखने के लिए शहद अब शहद ना मिले तो उसकी जगे गुड लिख लो गुड तो कफ ठीक रहे तो इसके लिए गुड खाओ पित ठीक रहे इसके लिए देशी घी खाओ और बात ठीक रहे इसके लिए तेल खाओ अब तेल कौन सा खाना ये मुझे बता हमारे घर में तेल निकाली के लिए अगर मशीन है घर में नहीं गाओं तो शायद तेल की मशीन कोई लिए लगाता है गाओं में तो होती है तो गाओं में जो गाणी चलती है उस पर निकाला हुआ तेल सबसे अच्छा ये बाजार से डुपे वाला तेल लाते ना ये जहर बाजार में जो तेल मिलता है जिसको अंग्रेजी में डबल रिफाइंड तेल कहते हैं ट्रिपल रिफाइंड तेल कहते हैं तेल को जो कैमीकल मिलाए जाते हैं, वो कैमीकल जहर हैं। üç लिए यह डबे ओला तेल आप मतता ही w तो डबे वाला तेल आपमत क्वानेड उसम गानी में तेल निकलवाना सरजों का हो , तरिख्यों का हो , ताजा तेल निकलवान ख़ानों खर क्योंतेज़ habits प्रोटीन निकल गया फिर तो वह पानी हो गया तेल कहा अब और ईपन रिफाइन पर गारा पर खत्म कर देते हैं पानी जैसा तेल हो जाता है यह तेल सबसे खतरदाना आज-कल सबसे ज़्यादा ही घात हो रहे हैं आर्केटेग यह बाजार वाले तेल खाने से हो रहे है इसलिए आप बाजार का न्युक्ति गानी पर तेल निकलवा के उसका उप्योग करें वो सर्सों का तेल हो, तिरी का तेल हो, नारियल का तेल हो या कोई दूसरा तेल आप खाते हो, मुंफली का तेल हो या कोई भी तेल हो लेकिन गानी में निकलवाया हुआ तेल है और दूसरा माताओं को निवेदन है डालडा कभी मतला है दुनिया में महासत्यानाशी कोई एक चीज है तो ये डालडा है इसने सबसे जादा बरबादी लाई है भारत के गाउंगा थोड़ा सस्ता है लेकिन जहर पे जहर है उसे डालडा का मैंने परिक्ष्ण कराया था 23 जह पूरी बनानी है तेल में भले बनालेना कंभी मिर्थे सर्जों के सेब्बort बना बहुत अच्छी बनती और मेरी माताय बात मालेए तिल के तेल की तो इतनी स्वाद होती है, जो किसी में नहीं बहुत है अफ पूलके आती है, तिल की तेल की फूलके और सबसे जजादा शरीर के लिए दुरुस्त है तरीका तेल का माने ही तिल है, तिल में सही तेल शब्द बना तो आप तेल में पूरी बना लेा तेल में कचोड़ी बना लेना ये कि डालडा में कभी मतना और घर में कोई शादी ब्याव बरात हो तो उसमें भी डालडा मतला क्योंकि जो अपने लिए जहर है वो सब के लिए जहर है तेल में ही बनाना घर में भी अगर जैसे शादी ब्याव बरात है तिरी के तेल में पूरी कचोड जोभी बनागे खिलाप बहुत बढ़िया बोग बारा करें गया इतनी स्वात बनती है आधाई कि वह मने देशी कभी घी घाना को अब देशी घी गायका मिले तो सबसे अच्छा नहीं तो बहस का भी चलेगा लेकिन देशी घी अब तीसरा और आखरी मिंहीं बताया गुला खाना गुल जो सबसे अच्छा शेट खाने का तरीका है दूद में लाई तो गुल्मणे दूद में या ठेंडे दूद में शहरद मिला के खा सकते नहीं तो पानी में मिलाके पी सकते Really प्रूद चाटके खा सकते और शैर्ड महना पड़े तो गुल् खाना चीनी बंकर भेना पाता है ये चीनी जो है ना मरे हुए जानवरों के हड़ियों से साफ की जाता है आप अगर शाकाहारी हैं और चीनी खा रहे हैं तो रोज आपके मूँ में मास जा रहा है क्योंकि जानवरों को काटने के लिए कतल खाने चलते हैं सारे देश में उन कतल खानों में जानवरों को काटते हैं दस करोड जानवर कटते हैं इस देश में हर साथ उनका मास निकलता है बजार में बिख जाता है हड़िया निकलती है हड़ियों को ये चीनी मिले करीते और हड़ियों का पाउडर बनाके चीनी को साथ करते फिर वो चीनी आपके पास आती है इसलिए चीनी बिल्कुल मत खाये गुड़ खाये उसकी और गुड़ जादा अच्छा वो होता है जो काला काला हो और थोड़ा लाल रंका हो सफेद गुड़ बहुत अच्छा नहीं है तो यह चोटी-चोटी कुछ बात है जो मैंने कहीं आपके स्वास्तत दुरुस्त रखने के लिए इनका आप उब्योग करिए